लट्ट कुपाल की प्राण प्रतिश्टा करकर उन्हें घर के मंदर में स्थापित करें लट्ट कुपाल के आखों में एक लाल कपड़ लगा लें फिर उन्हें धीरे से पतीले में रखके उस पतीले को गेहु से भरते जाएं मैं मानती हूं कि प्रेम से उन्हें जू अर्पित करें उन्हें वो उसी रूप में प्रपेट होकर ग्रहन करते हैं एक घंटे तक उन्हें लाल कपड़े में ढखके रखें फिर आप लाल कपड़ा हटाएं दीरे से गेहूने काले और उस गेहूं के जगा चावल ढखते जाएं उन पर फिर वही लाल कपड़ा चढ़ाकर एक घंटे तक उन्हें ऐसे ही रखें मानता है कि जब प्राण पतिष्टा हो जादी है तो वो घर लड़कोपाल का हो जाता है और वो उस घर की रक्षा हमेशा करते हैं पर धीरे धीरे चावल निकांग दे और उसी पतीले में फल रखें एक लाल कपड़ा डालके उन्हें ढख दे ये फिर हमें एक घंटे तक रखना है अपने लड़कोपाल के लिए एक प्यारा सा नाम सोच लीजे प्योंकि आज से आप उने उसी नाम से बिलाने वाले है अपको सुंदर सुंदर फूल ले ले गिंदा को लाब रशनी गंदा या जो आपके मन को भाई लड़कोपाल के उपर फूल चड़ाएं और उनको ये पूरे बदन को फूल से ढख ले एक घंटे तक उस लाल कपड़े के अंदर लड़कोपाल हमारे फूल में बैठे रहेंगे जिस तरह से बच्चिक कुमा के गर में पोशिन मिलता है उसी तरह बालकोपाल को इस प्रक्रिया से पोशिन मिलती है अपने भगवान को एक घंटे बांद आप फूल हटा के उठा के बढ़ा सकते हो दूद, गही, घी, शहर, चीनी और गंगाजल से स्नान करा सकते हो स्नान की पश्चान आप उन्हें एक प्लेट पर बैठा दे, उन्हें पहुच ले उन पे एक सुवार्ट तुलसी की पत्पे चड़ा दे, ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमा का चाप करके इससे आपकी प्रान प्रतिश्टा पूर्ण हो जाती है जैस्ठी कुष्णू में चापकी प्लेट झापकी बढिख़ाइं प्रतिश्टा प्रतिज्यू में नमें प्लेट प्लेट को शब एक प्ल में I never really know what's going on Look at me sometimes like all you want to do is run Hear me out, hear me out If all the things you never showed you